तो राजिपाल कल राज मिश्र से मुलाकात की गई है नवनियोक्त मुख्यन आधीश पंकच मिथल ने मुलाकात की है नवनियोक्त मुख्यन आधीश पंकच मिथल ने शपत ग्रहन से पहले राजिपाल से मुलाकात की राजभवर में दोनों के बीच शिश्टा चार मुलाकात हुई है मुलाकात के दोरान के तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं नम नियुक्त मुक्हिनाधीश ने राज़िपाल कल राजमिश्र से मुलाकात की और बड़ी खबर सामने आ रही है रंज़िश में किये गए पत्राव की राजसमन जिले के देवगर थाना शित्र से एक खबर है आदर्श नगर इलाके में दो गुटों में जम कर पत्राव हुआ और लाठी डंडे चले एक दूसरे पर हमला करने का वीडियो अब वारल हो रहा है ग्रामिनों की सूचना पर देवगर थाना पुलिस मौके पर पहुची और करीब आधा दर्जन लोगों को हिरासत में लिया ये वीडियो देवगर थाना शित्र के आदर्श नगर हरिजन वस्ती का बताया जा रहा है इस्थाने लोगों का कहना है कि शेत्र में आए दिन आपसी रंजिश में लाठी डंडे तलवार और पत्थरों का इस्तमाल किया जाता है कई लोग इसमें खायल हो जाते हैं अब शेत्र के निवासियों में डर का महल है तो रंजिश में लाटी और डंडे चले दो गुटों में जम कर पत्राव भी हुआ ये वीडियो आपको टिवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं राट समन से ये तस्वीरे सामने आई हैं जहाँ पर आपसी रंजिश को लेकर दो गुट आपस में भिड़ते नजर आए बताया जा रहा है कि यहाँ पर आय दिन इस तरीके की तस्वीरे देखने को मिलती हैं लाटी डंडे चलते रहते हैं पत्राव होते रहते हैं इसके चलते शेत्र के लोग भी देश्चत में हैं तस्वीरे आप देख सकते हैं किस तरीके से दो गुटों मेहा पर होनी संगर शुआ है जम कर पथराफ किया जा रहा है लाठी और डंडे चलाय जा रहा है इससे आसपास के लोग डर के महौल में जीने को मजबूर है भई में है और उनका कहना है कि इन चीजों पर सक्त से सक्त कारवाई की जाए क्योंकि उनका कहना है आई दिन लगातार इस तरीकी की तस्वीरे सामने आते हैं